गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं नालंदा विश्वविद्यालय। तो नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की, ठीक है, इन सभी बातों के बारे में हम इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। प्राचीन भारत के शिक्षा केंद्रों में नालंदा विश्वविद्यालय का नाम सर्वाधिक उल्लेखनीय है। बिहार प्रांत की राजधानी पटना के दक्षिण में 40 मील की दूरी पर आधुनिक बङगाँव नामक ग्राम के समीप यह स्थित है। ठीक है, राजगृह से नालंदा 8 मील की दूरी पर स्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय एक बौद्ध विहार के रूप में सर्वप्रथम यहाँ एक बौद्ध विहार की स्थापना गुप्त काल में करवाई गई। चीनी यात्री वेनसांग लिखता है कि इसका संस्थापक शक्रादित्य था और वेनसांग के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। ओके, गुप्त काल के बारे में भी काफ़ी जानकारी हमने प्राप्त की थी पहले वाले वीडियोज में, और बौद्ध धर्म के बारे में, त्रिरत्नों के बारे में ये सब हम पढ़ चुके हैं, तो प्लेलिस्ट में आप इन सब के बारे में पढ़ सकते हैं। तो इसका संस्थापक शक्रादित्य था, ये कौन कहता है? वेनसांग कहता है, जिसने बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के प्रति महती श्रद्धा के कारण इसकी स्थापना करवाई थी। शक्रादित्य की पहचान कुमारगुप्त प्रथम, जो 415 से 455 ईस्वी में था, से की जाती है, जिसकी सुप्रसिद्ध उपाधि महेन्द्रादित्य की थी। ठीक है, तो कुमारगुप्त प्रथम की उपाधि क्या थी? महेन्द्रादित्य। महेंद्र तथा शक्र एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। कुमारगुप्त के पुत्र तथा उत्तराधिकारी बुद्धगुप्त ने अपने पिता के कार्य को जारी रखते हुए इसके दक्षिण में दूसरा विहार बनवाया। उसके बाद उसके पुत्र वज्र ने इस विहार के पश्चिम की ओर एक विहार बनवा दिया। इसके बाद तथागत गुप्त ने पूरब में एक विहार बनवाया तथा फिर बालादित्य ने पूर्वोत्तर दिशा की ओर एक अन्य विहार बनवाया। इसके बाद मध्य भारत के एक शासक ने यहाँ एक विहार बनवाया तथा सभी विहारों को चारों ओर से घेरते हुए एक चार दीवारी बनवा दी। चीनी यात्री द्वारा उल्लेखित उपयुक्त राजाओं में प्रथम पांच गुप्त वंश से संबंधित हैं, यद्यपि उनकी पहचान तथा क्रम सुनिश्चित नहीं है। मध्य भारत के शासक की पहचान सम्राट हर्ष से की जाती है, जिसने नालंदा में एक ताम्र विहार बनवाया था। ग्यारहवीं सदी के अंत तक हिंदू तथा बौद्ध दाताओं द्वारा नालंदा में मठ तथा विहार बनवाए जाने का क्रम चलता रहा। हर्षकाल तक आते आते नालंदा महाविहार एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के विश्वविद्यालय के रूप में विकसित हो गया।
नालंदा विश्वविद्यालय एक विश्वविद्यालय के रूप में देखिएगा। नालंदा की खुदाई से पता चलता है कि यहाँ का विश्वविद्यालय लगभग एक मील लंबे तथा आधा मील चौड़े क्षेत्र में स्थित था। भवन, स्तूप एवं विहार वैज्ञानिक योजना के आधार पर बनाए गए थे। विश्वविद्यालय में आठ बड़े कमरे तथा व्याख्यान के लिए 300 छोटे कमरे बने हुए थे। तीन भवनों में स्थित धर्मगज नामक विशाल पुस्तकालय था। नालंदा के भवन भव्य, उत्तुंग तथा बहुमंजिले थे। वेनसांग का जीवन चरित विहिली यहाँ के भवनों का अत्यंत रोचक विवरण प्रस्तुत करता है। ठीक है, तो वेनसांग का जो जीवन चरित्रकार है, जीवन के बारे में जिसने लिखा है उसका नाम है विहिली, और वो यहाँ के भवनों का रोचक विवरण प्रस्तुत करता है। जो इस प्रकार, जो उसने विहिली ने जो विवरण दिया वो इस प्रकार है। संपूर्ण संस्थान ईंटों की दीवार से घिरा हुआ है जो कि पूरे मठ को बाहर से घेरती हैं। एक द्वार विद्यापीठ की ओर से है जिससे आठ अन्य हाल जो संघाराम के बीच में स्थित हैं अलग किए गए हैं। प्रचुर रूप से अलंकृत मीनारें तथा परियों के समान गुंबज पर्वत की नुकीली चोटियों की तरह परस्पर हिले मिले से खड़े हैं। मान मंदिर प्रातःकालीन धूम्र में विलीन हुए से लगते हैं तथा ऊपरी कमरे बादलों के ऊपर विराजमान हैं। खिड़कियों से कोई देख सकता है कि किस प्रकार हवा तथा बादल नया नया रूप धारण करते हैं और उत्तुंग ओलतियों के ऊपर सूर्य एवं चंद्रमा की कांति देख देखी जा सकती है। गहरे तथा पारभासी तालाबों के ऊपर नील कमल खिले हुए हैं जो गहरे लाल रंग के कनक पुष्पों से मिले हैं तथा बीच बीच में आम्रकुंज चारों ओर अपनी छाया बिखेरते हैं। बाहर की सभी कक्षाएँ जिनमें श्रवण जिनमें श्रमण आवास हैं, चार चार मंजिली हैं। उनके मकार कृत बारजे, रंगीन ओलतियाँ, सुसज्जित एवं चित्रित मोती के समान लाल स्तंभ, सुअलंकृत लघु स्तंभ तथा कपड़ों से ढकी हुई छतें, खपड़ों से खपड़ों से ढकी हुई छतें जो सूर्य का प्रकाश सहस्त्रों रूप में आठवीं सदी के कन्नौज नरेश यशोवर्मन के नालंदा से प्राप्त प्रस्तर अभिलेख से हो जाती हैं, जिसके अनुसार नालंदा की गगनचुंबी पर्वत शिखर के समान विहार विहारावलियाँ पृथ्वी के ऊपर ब्रह्मा द्वारा विरचित सुंदर माला के समान शोभायमान हो रही थी। नालंदा में विहारों के अलावा अनेक स्तूप भी थे जिनमें बुद्ध एवं बोधिसत्वों की मूर्तियां रखी गई थी। इस प्रकार इन सभी भवनों के बीच नालंदा विश्वविद्यालय एक विस्तृत क्षेत्र में स्थित था। तो ये विवरण किसने दिया है? विहिली ने। ठीक है, ऐसा लगता है कि शिक्षा केंद्र के रूप में नालंदा की ख्याति पांचवी शताब्दी से बढ़ी तथा छठी शताब्दी तक आते आते यह न केवल भारत अपितु अंतर्राष्ट्रीय जगत में भी प्रतिष्ठित हो गया। चीनी यात्री फाहियान जो चौथी शताब्दी में भारत की यात्रा पर आया, नालंदा का कोई उल्लेख नहीं करता, जबकि उसके दो शताब्दियों बाद आने वाले चीनी यात्री वेनसांग इसकी उच्च शब्दों में प्रशंसा करता है। स्पष्ट है कि हर्षकाल में नालंदा को पूर्ण राजकीय संरक्षण मिला, जिसके परिणाम स्वरूप यह जगत प्रसिद्ध विश्वविद्यालय बन गया। हर्ष ने 100 गांवों की आय इसके निर्वाह के लिए दिए। चीनी विवरण से पता चलता है कि इन गांवों के 200 गृहस्थ प्रतिदिन कई सौ पिक्कल, अर्थात एक पिक्कल में पौंड होते हैं 133 सही एक बट्टे आठ, ठीक है। साधारण चावल तथा कई सौ कट्टी, एक कट्टी is equal to one sixty pound घी और मक्खन नालंदा विश्वविद्यालय को दान में दिया करते थे। इस प्रकार यहाँ के विद्यार्थियों को जीवनोपयोगी वस्तुएँ इतनी अधिक मात्रा में सुलभ थी कि उन्हें मांगने के लिए अन्यत्र नहीं जाना पड़ता था तथा वे अपना सारा समय विद्याध्ययन में ही लगाते थे। नालंदा विश्वविद्यालय में न केवल भारत के कोने कोने से अपितु चीन, मंगोलिया, तिब्बत, कोरिया, मध्य एशिया आदि देशों से भी विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने आते थे। वीली यहाँ के विद्यार्थियों की संख्या दस हजार बताता है। पता चलता है कि यहाँ अध्ययन अध्यापन का स्तर अत्यंत उच्च कोटि का था। प्रवेश के लिए एक कठिन परीक्षा ली जाती थी, जिसमें दस में दो या तीन विद्यार्थी मुश्किल से सफल हो पाते थे। यहाँ के स्नातकों का बड़ा सम्मान था तथा देश में कोई भी उनकी समानता नहीं कर सकता था। इसी कारण यहाँ प्रवेश लेने के लिए विद्यार्थियों की अपार भीड़ लगी रहती थी। यद्यपि नालंदा महायान बौद्ध धर्म की शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, तथापि यहाँ अनेक विषयों की शिक्षा भी समुचित रूप से प्रदान की जाती थी। पाठ्यक्रम में महायान तथा बौद्ध धर्म के अठारह संप्रदायों के ग्रंथों के अलावा वेद, हेतु विद्या, शब्द विद्या, योगशास्त्र, चिकित्सा, तंत्र विद्या, सांख्य दर्शन के ग्रंथों आदि की शिक्षा व्याख्यानों के माध्यम से दी जाती थी। विभिन्न विषयों के प्रकांड विद्वान प्रतिदिन सैकड़ों व्याख्यान देते थे, जिसमें प्रत्येक विद्यार्थी को उपस्थित होना आवश्यक था। अब देखिएगा वेनसांग द्वारा विवरण। वेनसांग जिसने स्वयं यहाँ 18 महीने तक रहकर अध्ययन किया, लिखता है कि यहाँ सैकड़ों की संख्या में अत्यंत उच्च कोटि के विद्वान निवास करते थे। एक हजार व्यक्ति ऐसे थे जो सूत्रों और शास्त्रों के बीस संग्रहों का अर्थ समझा सकते थे। 500 संग्रहों की संख्या सॉरी 500 संग्रहों संग्रहों की व्याख्या कर सकते थे। इन सभी में शीलभद्र अकेले ऐसे थे जो सभी संग्रहों के ज्ञाता थे। इस प्रकार विभिन्न विद्याओं, विचारों एवं विश्वासों में सामंजस्य स्थापित करना विश्वविद्यालय की प्रमुख विशेषता थी। यहाँ विचारों एवं विश्वासों की स्वतंत्रता तथा सहिष्णुता की भावना विद्यमान थी। वेनसांग के समय शीलभद्र ही विश्वविद्यालय के कुलपति थे। ठीक है तो विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? शीलभद्र। कई बार एग्जाम में पूछ लेते। चीनी यात्री उनके चरित्र तथा विद्वता की काफी प्रशंसा करता है। वे सभी विषयों के प्रकांड विद्वान थे। उसने स्वयं शीलभद्र के चरणों में बैठकर अध्ययन किया था। वह उन्हें सत्य एवं धर्म का भंडार कहता है। यहाँ के अन्य विद्वानों में धर्मपाल, जो शीलभद्र के गुरु तथा उनके पूर्वगामी कुलपति थे, चंद्रपाल, गुणमती, स्थिरमती, प्रभामित्र, जिनमित्र, ज्ञानचंद्र आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। इन सभी की ख्याति दूर दूर तक फैली हुई थी। ये सभी विद्वान मात्र अच्छे शिक्षक ही नहीं थे, अपितु विभिन्न ग्रंथों के रचयिता भी थे। इनकी रचनाओं का समकालीन विश्व में बड़ा सम्मान था। इन प्रसिद्ध आचार्यों के अलावा नालंदा में अन्य अनेक विद्वान भी थे, जिन्होंने विद्या के प्रकाश से पूरे देश को आलोकित किया। नालंदा विश्वविद्यालय के पुस्तकालय में ग्रंथों का विशाल संग्रह तथा प्राचीन पांडुलिपियां सुरक्षित थी। चीनी यात्रियों के इसके प्रति आकर्षण का एक कारण यह था कि उन्हें यहाँ बौद्ध ग्रंथों की पांडुलिपियां उपलब्ध हो जाती थी। इत्सिंग ने यहाँ रहकर 400 संस्कृत ग्रंथों की प्रतिलिपियां तैयार की थी। यहाँ का धर्मगंज नामक पुस्तकालय तीन भव्य भवनों रत्नाकर, रत, रत्नोदधि और रत्नरंजक में स्थित था। ठीक है, विश्वविद्यालय का प्रशासन चलाने के लिए दो परिषदें थी, बौद्धिक परिषद और प्रशासनिक परिषद। इन दोनों के ऊपर कुलपति होता था। विश्वविद्यालय का खर्च शासकों तथा अन्य दाताओं द्वारा प्रदान किए गए ग्रामों के राजस्व से चलता था। इत्सिंग के समय इसके अधिकार में 200 गांवों का राजस्व था। खुदाई में कुछ गांवों की मुहरें तथा पत्र मिलते हैं जो विश्वविद्यालय को संबोधित करके लिखे गए हैं। इस प्रकार नालंदा अपने ढंग का अद्भुत एवं निराला विश्वविद्यालय था। हर्ष के बाद लगभग बारहवीं सदी तक इसकी ख्याति बनी रही। मंदसौर प्रस्तर लेख जो आठवीं शताब्दी का से पता चलता है कि सभी नगरों में नालंदा अपने विद्वानों के कारण जो विभिन्न धर्म ग्रंथों तथा दर्शन के क्षेत्र में निष्णात थे, सबसे अधिक ख्याति प्राप्त किए हुए था। नवीं शताब्दी में भी यह अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि प्राप्त किए हुए था।
पता चलता है कि इसकी ख्याति से आकर्षित होकर जावा एवं सुमात्रा के शासक बालपुत्र देव ने नालंदा में एक मठ बनवाया था। उसके निर्वाह के लिए अपने मित्र बंगाल के पाल नरेश देवपाल से पाँच गाँव दान में दिलवाए। ग्यारहवीं सदी के पाल शासकों ने नालंदा के स्थान पर विक्रमशिला को राजकीय संरक्षण देना प्रारंभ कर दिया, जिससे नालंदा का महत्व घटने लगा। ठीक है ठीक है। विक्रमशिला के बारे में भी हम आगे आपको वीडियो दिखाएँगे। तिब्बती स्रोतों से पता चलता है कि इस समय से नालंदा पर तंत्रयान का प्रभाव बढ़ने लगा। इस कारण भी नालंदा की प्रतिष्ठा को ठेस पहुँची। अंततः बारहवीं शताब्दी के अंत में मुस्लिम आक्रांता आक्रांता बख्तियार खिलजी ने इस विश्वविद्यालय को ध्वस्त कर दिया। यहाँ के भिक्षुओं की हत्या कर दी गई तथा बहुमूल्य पुस्तकालय को जला दिया गया। इस प्रकार एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के शिक्षा केंद्र का अंत दुखंत, दुखद हुआ। नालंदा विश्वविद्यालय के विद्वानों की सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि उन्होंने तिब्बत में बौद्ध धर्म एवं भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार किया। आठवीं शताब्दी से नालंदा के विद्वान तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रचारार्थ जाने लगे। नालंदा में तिब्बती भाषा का अध्ययन भी प्रारंभ हो गया था। तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रचारकों में सर्वप्रथम चंद्रगोमिन का नाम उल्लेखनीय है। उनके ग्रंथों का तिब्बती भाषा में अनुवाद किया गया। नालंदा के दूसरे बौद्ध विद्वान शांतरक्षित आठवीं शताब्दी के मध्य तिब्बत नरेश के निमंत्रण पर वहाँ गए तथा बौद्ध धर्म का उपदेश दिया। उन्हीं के निर्देशन में प्रथम तिब्बती बौद्ध मठ निर्मित कराया गया। इस मठ में अध्यक्ष के रूप में जीवन पर्यंत रहते हुए शांतरक्षित ने तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। उनके इस कार्य में नालंदा से ही शिक्षित कश्मीरी भिक्षु पद्म संभव ने भरपूर सहायता प्रदान की। इस प्रकार नालंदा प्राचीन शिक्षा का एक अत्यंत महत्वपूर्ण केंद्र था, जिसकी ख्याति न केवल भारत अपितु विदेशों में भी फैली हुई थी। वस्तुतः यह एक विश्व भारतीय था, जहाँ से संपूर्ण देश में संस्कृति का प्रसार होता था। यहाँ के विद्वानों की महानता, उदारता एवं पांडित्य के परिणाम स्वरूप नालंदा का नाम ही तत्कालीन विश्व में विद्या के सर्वोच्च एवं सर्वोत्तम गुणों का पर्याय बन गया था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त की। नालंदा कहाँ स्थित है, इसकी स्थापना किसने की, इसका कुलपति कौन था तथा लास्ट में इसका विध्वंस किस शासक ने किया था। इन सभी सूचनाओं के बारे में हमने आपको यहाँ पे पढ़ाया। आगे भी हम आपको इसी प्रकार पढ़ाते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।